नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है around the world with me के थर्टीन्थ एपिसोड में। आज के ट्रैवल डेस्टिनेशन में हम चलेंगे नॉर्दर्न यूरोप की एक बहुत ही छोटे से कंट्री में जिसका नाम है Latvia, और स्पेशली विज़िट करेंगे Latvia के कैपिटल Riga को। Riga और Latvia ये रशिया के बिल्कुल ही करीब है और अगर इसकी जियोग्राफिक लोकेशन को देखें तो यह बाल्टिक सी के पास है और एक तरफ लिथुआनिया और एस्टोनिया है, तो इसके ईस्टर्न साइड में रशिया की बॉर्डर होती है। इसके अगर टूरिस्ट इंटरेस्ट की बात करें तो यहाँ का canal cruise, river cruise, Latvia national museum, freedom monument और ओपेरा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। आइए अब Latvia घूमने से पहले सबसे पहले इसके इम्पॉर्टेंट जगह को, इम्पॉर्टेंट अट्रैक्शन की एक झलकी लेते हैं, देखते हैं एक ग्लिम्प्स इसके टूरिस्ट अट्रैक्शंस की। आइए अब बात करते हैं मॉन्यूमेंट ऑफ फ्रीडम या फ्रीडम मॉन्यूमेंट की। ये लैटवियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के समय बनाया गया मॉन्यूमेंट है, कि याद में बनाया गया मॉन्यूमेंट है। ये 1918 से 1920 के बीच बनाया गया था। ये एक Latvia का इम्पॉर्टेंट नेशनल सिंबल है, जो 42 मीटर्स हाइट है इसकी। ग्रेनाइट और कॉपर सबसे ज़्यादा यूज़ हुए हैं इसको बनाने के लिए, और ये इम्पॉर्टेंट पॉइंट है पब्लिक गैदरिंग की। इसको बनाने के बाद जब ये 1935 में कंप्लीट हुआ था तो उसके बाद बहुत बार इसको तोड़ने की कोशिश भी की गई थी। सोवियत यूनियन ने जब Latvia को ऑक्यूपाई कर लिया था 1940 में, तो इसे तोड़ने की कोशिश की गई थी, बट इसको तोड़ा नहीं जा सका। ऐसा कहते हैं कि ये मॉन्यूमेंट को बनाने के लिए जो एक्सपेंसेस थे, जितने सारे खर्च किए गए थे, ये सारा का सारा खर्च पब्लिक डोनेशन से हुआ था और आज ये Latvia का एक नेशनल सिंबल की तरह इसको कंसीडर किया जाता है।
आइए अब बात करते हैं Riga के रिवर क्रूज़ की। दो तरह के क्रूज़ अवेलेबल हैं। एक वैसा क्रूज़ जो कैनाल पे होता है और कैनाल के इस क्रूज़ में ये एक सेंटर ऑफ सिटी से ये क्रूज़ शुरू होता है। बहुत छोटी छोटी सी बोट होती हैं। इस बोट पर सिटी का टूर कैनाल की तरफ से किया जा सकता है और इस सिटी को देखने का बिल्कुल ही अलग अंदाज़ है कि रोड से नहीं जा कर के आप कैनाल से पूरी सिटी को देखते हैं। ओल्ड Riga इसमें कवर होता है और जब हम इसके किनारे किनारे डोगवा डोगवा रिवर के किनारे किनारे जब हम चलते हैं तो ये पूरा सेंट्रल मार्केट और पुराने सिटी की जो आर्किटेक्चर है वो पूरी की पूरी दिखती है इसके अंदर। और अगर हम बाल्टिक सी के पास जाना चाहें तो फिर वो रिवर क्रूज़ है जो डोगावा रिवर पर होती है। और रिवर क्रूज़ में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्रूज़ है जहाँ रात के समय लाइटिंग भी बहुत खूबसूरत होती है, खाने पीने के छोटे छोटे से रेस्टोरेंट हुआ करते हैं, डांस और म्यूज़िक इस क्रूज़ पर बहुत ज़्यादा होता है और ये क्रूज़ बाल्टिक सी के बिल्कुल करीब तक जाता है और पूरे रिवर पे ये क्रूज़ का जो डेढ़ घंटे या दो घंटे का जो ये क्रूज़ का सफ़र होता है, ये बहुत ही रिफ्रेशिंग होता है। इसमें म्यूज़िक बहुत सारा होता है, फ़न बहुत सारा होता है और लोग एंजॉय कर रहे होते हैं।
Riga का ये रिवर है, डोगावा रिवर, डौगावा।
इसकी सीनिक ब्यूटी भी ज़बरदस्त होती है। इस क्रूज़ को मिस बिल्कुल भी मत कीजिएगा। Riga के जो रिवर क्रूज़ के कॉस्ट है लगभग 10 से 15 यूरो पर एडल्ट होता है और चाइल्ड के टिकट्स की बात करें तो ये ये कम हुआ करता है, तो इसका पता ज़रूर कर लें। लगभग 10 यूरो के आसपास चाइल्ड टिकट्स के कॉस्ट हुआ करते हैं। और अगर sight seeing hop on hop off bus के साथ लें तो प्राइसेस उनको कंबाइन करके और कम हो जाता है। आइए अब बात करते हैं Latvian national opera and ballet की। ये लैटवियन नेशनल ओपेरा है और इसके बिल्डिंग की स्ट्रक्चर बहुत ही ज़्यादा सुंदर है और इसके बाहर, ओपेरा के बाहर जो भी गार्डन बनाया गया है या जो स्टैचूज़ रखी गई हैं वो बहुत ही सुंदर है और बहुत ही यूनिक टाइप की चीज़ें यहाँ पर बनाई गई हैं।
ये एक बहुत ही बड़ा बैले सेंटर है, ओपेरा सेंटर है। इसकी सिटिंग कैपेसिटी लगभग वन थाउज़ेंड लोगों की है। और एक टिपिकल सीज़न में, एक टिपिकल सीज़न में लगभग 200 से ज़्यादा परफॉर्मेंस यहाँ पर बैले की की जाती है या यहाँ पर ओपेरा में छोटे छोटे शॉर्ट प्लेस प्रेजेंट किए जाते हैं। ये जो बिल्डिंग है, ये जब Riga जर्मन ऑक्यूपेशन में था, जब जर्मन इसके ऊपर कब्जा करके रखे थे, जब जर्मन का अधिकार था इसके ऊपर 1860 से के 1863 के आसपास 1862 1863 के आसपास इसको बनाया गया था।
नेशनल ओपेरा है Riga का। लैंडस्केप बहुत ही अच्छा है यहाँ
और इसका डिज़ाइन जो है वो एक आर्किटेक्ट थे, जर्मन आर्किटेक्ट लुडविग बोनस्टैट। तो लुडविग बोनस्टैट की 1822 से 1885 इनका पीरियड है। इस समय इन्होंने इसको डिज़ाइन किया था और इसी डिज़ाइन पे ये पूरा का पूरा बैले बनाया गया है। अगर इसके बिल्डिंग की बात करें तो ये बिल्डिंग बहुत ही यूनिक है और ये Riga के म्यूज़िकल लाइफ का एक सेंट्रल रोल प्ले करता है। नए प्रोडक्शंस हैं, हर साल लगभग छः से सात नए प्रोडक्शन यूनिट्स इसके अंदर आते हैं। और अगर एनुअल ऑडियंस की बात करें तो लगभग दो लाख से ज़्यादा, दो लाख बीस हज़ार से भी ज़्यादा एनुअल ऑडियंस इसको, इस इस बैले को मिलता है। आइए अब बात करते हैं Riga के Latvian national museum of art की। ये जो म्यूज़ियम है यहाँ पर बहुत ही रिच कलेक्शन नेशनल आर्ट के Latvia की है, जिसमें फोर्टी फिफ्टी टू थाउजेंड से ज़्यादा वर्क यहाँ पर प्रेजेंट किया गया है।
National art museum.
मैंने दुनिया की बहुत सारी आर्ट म्यूज़ियम्स को देखा है, लेकिन इनके ये जो प्रेजेंट करने का जो विजुअल तरीका आप देख रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक है। मैंने ऐसा कहीं नहीं देखा कि ये विजुअल डिस्प्ले से पूरी की पूरी गैलरी में आर्ट और आर्ट और इसके, इसकी डेवलपमेंट को इन्होंने यहाँ पर प्रेजेंट किया हुआ है। ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है और बहुत ज़्यादा मन को मोह लेता है इनके ये विजुअल तरीके से प्रेजेंट करने का तरीका। इस आर्ट म्यूज़ियम में बहुत ही खूबसूरत तरीके से प्रोफेशनल आर्ट को प्रेजेंट किया गया है इस एरिया का और लगभग एटीन्थ सेंचुरी से आज तक के समय के प्रोफेशनल आर्ट को इसके अंदर प्रेजेंट किया गया है।
अब अगर हम आर्ट की बात करें तो यहाँ मेरी कुछ पसंदीदा पेंटिंग्स में ये जो अंडे को फ्राई करने वाले फ्राइंग पैन पे जो पेंटिंग है, या जो ये उंगलियों की उंगलियों की पेंटिंग है, ये बिल्कुल ही रियल जान पड़ती हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि हम पेंटिंग्स देख रहे हैं, ऐसा लगता है कि एक्चुअल ली गई फ़ोटोग्राफ्स हैं। और अगर इसकी बिल्डिंग की बात करें तो क्योंकि पहला ये जर्मन इन्फ्लुएंस के अंदर ये बिल्डिंग्स बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, तो जर्मन जर्मन आर्किटेक्ट थे एक वाइलहैम न्यूमैन के के आर्किटेक्ट के अकॉर्डिंग ये 1905 में इस बिल्डिंग को यहाँ पर बनाया गया था। और ये बिल्डिंग भी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस रखता है। और इस बिल्डिंग की अगर बात करें तो इसमें एकेडमी ऑफ आर्ट्स भी चलता है, जहाँ पर लोगों को आर्ट्स और पेंटिंग के जितने सारे स्किल्स हैं वो सिखाए जाते हैं। समय के साथ साथ इस म्यूज़ियम के रिस्टोरेशन और रिकंस्ट्रक्शन की रिक्वायरमेंट हो गई थी और इसके रिकंस्ट्रक्शन को 25 मई 2010 को अनाउंस किया गया था और रिकंस्ट्रक्शन करके आज के इस खूबसूरत शेप में जो ये म्यूज़ियम अवेलेबल है, ये दिसंबर 2015 में इसका ये रिकंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ था। ये बिल्डिंग बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ जाना हो तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा समय लगाएँ। मेरे रिकमेंडेशन है कि पूरा का पूरा दिन भी इस खूबसूरत चित्रों को देखने में लगाया जा सकता है। आइए अब चलते चलते कुछ इम्पोर्टेंट टिप्स देते जाएँ। रशिया से यहाँ बिल्कुल आसानी से ट्रेन से पहुँचा जा सकता है और यूरोप के अलग-अलग भागों से यहाँ के लिए फ़्लाइट्स अवेलेबल हैं। तो रशिया और यूरोप के ट्रिप में अगर जाएँ तो इसको क्लब किया जा सकता है। शेंजन वीज़ा Latvia में एक्सेप्टेबल है, यहाँ की करेंसी यूरो है और क्रेडिट कार्ड बिल्कुल अच्छे से एक्सेप्ट किया जा सकता है। ये एक यूरोपियन डेस्टिनेशन में थोड़ा चीप यूरोपियन डेस्टिनेशन है जो आपको इकोनॉमिकली बहुत ही कन्वीनियंट हो सकता है। क्रेडिट कार्ड्स बहुत अच्छे से एक्सेप्ट होता है, 100 यूरो से कम में होटल्स मिल जाते हैं। तो इनको एक एंजॉय करने के तरीके से देखिए, hop on hop off bus को ज़रूर सर्विसेज इसकी यूज़ कीजिए। तो दोस्तों एंजॉय वेल, स्टे ब्लेस्ड, मिलते हैं अगले बार किसी और डेस्टिनेशन पे लिए। तक तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।